हेलो फ्रेंट्स आई हम इस प्रॉब्लम को सॉल करते हैं क्वेशन क्याता है वेन एन इस डिविजबल बाइ 5 तो रिमेंडर इस 2 वाट इस दे रिमेंडर वेन एन स्क्वाइर इस डिवाइड बाइ 5 कह रहा है कि को एक नमबर है एन जब उसको 5 से डिवाइड किया जाता है 5 से डिवाइड किया जाता है तो रिमेंडर क्या बचता है 2 बचता है अब क्या कहा रहा है कि उस नमबर का स्क्वाइर कर दिया गया ठीक है एन का स्क्वाइर कर दिया गया और अब उसे 5 से divide किया जा रहा है तो हमें बताइए कि remainder क्या होगा तो जो value 5 से n अगर 5 से divide होने पर 2 remainder छोड़ रहा है तो उसकी value क्या हो जाएगी 5n प्लस 2 कैसे कि 5n प्लस 2 को जब अगर हम 5 से divide करते हैं तो यह value तो completely divide हो जाती है यह value जो है आपको remainder देती है it means 5n प्लस 2 वो value है जो 5 से divide होने पर मतलब n की value क्या है n की value कितने के बराबर है 5n प्लस 2 के बराबर है जो 5 से divide होने पर 2 remainder होड़ती है ठीक है अच्छा अब हमसे आगे condition क्या पूछ रहा है कि 5n प्लस 2 को अगर हम square कर दें और अब हम इसे 5 से divide करें तो हमें remainder क्या मिलेगा तो आए हम इस value को expand कर लेते हैं वो क्या हो जाएगी 25n square प्लस 5 तूज़ा 10 n 20n हो जाएगा यहाँ प्लस 2 तूज़ा 4 divided by 5 ठीक है यह हो जाएगा आप यहाँ पर easily देख पाएंगे कि यहाँ 25 है और 5 यहाँ पर 25 आ रहा है यह term जो है completely divide होता है 5 से उसी तरीके से 20n वाला भी term completely divide होता है तो इस case में remainder हमें क्या देगा है remainder हमें देगा यह 4 और 4 को अगर हम 5 से divide करें तो remainder हमें क्या मिलता है 4 मिलता है